Hello friends, welcome to my YouTube channel. Aaj ke is video में देखेंगे कि English में अगर कोई टाइम पूछे तो अंग्रेजी में कैसे टाइम बताएं। सबसे पहले देखते हैं कि कैसे पौने, एक होता है पौने, पौने को क्या कहते हैं English में? क्वार्टर टू। फिर सवा, सवा को क्या कहते हैं? क्वार्टर पास्ट। फिर साढ़े, साढ़े को क्या कहते हैं? बोलते नहीं साढ़े नौ बजा है, तो साढ़े को क्या कहेंगे? हाफ पास्ट। जैसे बोला जाए कि पौने नौ बजा है तो पौने नौ मतलब नौ बजने में अभी पंद्रह मिनट बाकी हैं, तो उसको क्या बोलेंगे पौने को? क्वार्टर टू नाइन। इसी प्रकार अगर सवा नौ बजा हो तो सवा नौ मतलब नौ बजकर पंद्रह मिनट, तो उसको क्या बोलेंगे English में? क्वार्टर पास्ट। फिर साढ़े, जैसे बोला जाए साढ़े नौ बजा है तो उसको क्या बोलेंगे? हाफ पास्ट नाइन। चलिए देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको। जैसे बोला, बोलना हुआ आपको कि नौ बजे हैं तो इसको English में कैसे बोलेंगे? नौ बजे हैं तो इसको क्या बोलेंगे? नाइन ओ क्लॉक। जैसे नौ बजे हैं तो इसको क्या बोलेंगे English में, कैसे बोलेंगे? नाइन ओ क्लॉक। फिर आगे पौने नौ बजे हैं तो पौने को क्या बोलते हैं? क्वार्टर टू, यानी कि क्वार्टर, इसको बोलेंगे क्वार्टर टू नाइन, पौने नौ बजे हैं, क्वार्टर टू नाइन। फिर अगर बोला जाए सवा नौ बजे हैं तो इसको क्या बोलेंगे English में? क्वार्टर क्वार्टर पास्ट नाइन। इसी प्रकार अगर साढ़े, साढ़े को कैसे बोलते हैं, जैसे एग्जाम्पल है यहाँ साढ़े नौ बजे हैं तो साढ़े नौ को कैसे बोलेंगे? Half past, half past nine. पौने क्या होता है? जैसे नौ बजने में अभी पंद्रह मिनट बाकी है तो उसको English में क्या बोलेंगे? क्वार्टर टू नाइन। सवा क्या होता है? सवा यानी कि पंद्रह मिनट, जैसे नौ बज के पंद्रह मिनट हो गए तो उसको क्या बोलते हैं? सवा नौ। English में क्या बोलेंगे इसको? क्वार्टर पास्ट नाइन। फिर साढ़े क्या होता है? हाफ पास्ट। English में इसको क्या बोलते हैं? साढ़े, मतलब नौ बज के तीस मिनट को क्या बोलेंगे? साढ़े नौ, और उसके English में क्या बोलेंगे? हाफ पास्ट नाइन। इसी प्रकार कोई भी टाइम बताना हो, जैसे बारह बजे हैं तो ट्वेल्व ओ क्लॉक, फिर पौने बारह बजे हैं तो क्वार्टर टू ट्वेल्व, अगर सवा बारह बोलना हो तो क्वार्टर पास्ट ट्वेल्व। इसी प्रकार अगर साढ़े बारह बोलना हो तो half past twelve. I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।